हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम इंडिया जीके से स्टार्ट करेंगे। इंडिया जीके में HISTORY से। HISTORY के HISTORY में मेडिवल इंडिया से स्टार्ट करेंगे, मध्यकालीन भारत। मध्यकालीन भारत। जो भी इस वीडियो को देख रहा है कॉपी पेन लेके साथ में बैठे और साथ साथ नोट करता रहे, अपने नोट्स खुद बनाए, इससे आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। आते हैं वीडियो पे। अच्छा, मध्यकालीन भारत में हम स्टार्ट करते हैं भारत पर फर्स्ट मुस्लिम आक्रमण। भारत पर फर्स्ट फर्स्ट मुस्लिम आक्रमण। एक स्टोरी की तरह, कहानी की तरह आपको बताऊंगा जो बिल्कुल आपको याद होते चलेगी, सारी की सारी स्टोरी और सारी की सारी HISTORY। आप सिर्फ ध्यान से वीडियो को देखना, मिस मत करना। सबसे पहला पॉइंट है भारत पर फर्स्ट मुस्लिम आक्रमण। एक खलीफा होता था, खलीफा। खलीफा किसी सुल्तान का नाम था जो बगदाद में बैठ बैठता था, बगदाद में बैठता था, ठीक है। उसके बाद जो ये खलीफा था ये पूरे के पूरे अरब देशों पे, पूरे अरब देशों पे राज करता था। पूरे सारे के सारे अरब देश, अरब में जितने भी देश आते थे उन पे शासन करता था खलीफा। तो क्या हुआ एक बार, ये इंडिया का नक्शा है मान के चलो, यहाँ से सिंध नदी, सिंधु नदी बह रही है। तो क्या हुआ एक बार, खलीफा जो इंडिया में व्यापार करता था वो सिंध नदी के दौरान सिंध नदी के पास से करता था, सिंध नदी को गुजर के आना पड़ता था। तो सिंध एक बार इसके आठ से नौ जहाज इंडिया में आ रहे थे।
सिंधु नदी को पार करके। और इंडिया के जो बिल्कुल सिंधु नदी को पार करके जो यहाँ पे जो, यहाँ पे इस भूमि पे, इस भूमि पे दाहिर नाम का एक राजा होता था, दाहिर। वो यहाँ पे राज करता था। छोटा सा राजा था, छोटे से राज्य का। तो जब ये जहाज़ यहाँ से आ रहे थे खलीफा के, तो दाहिर के सैनिकों ने, दाहिर के सैनिकों ने इन जहाज़ों को लूट लिया, इन जहाज़ों को लूट लिया दाहिर के सैनिकों ने। इस बात से खलीफा नाराज़ हो गया, इस बात से खलीफा नाराज़ हो गया और उसने अफ़गानिस्तान में एक राजा बैठता था अल हजाज, अल हजाज अफ़गानिस्तान में बैठता था ये। इस बात से नाराज़ होके इसने अल खलीफा ने अल हजाज को प्रस्ताव भेजा कि दाहिर को बोले कि वो मेरे पूरे के पूरे नुकसान की भरपाई कर दे। दाहिर को बोला तो अल हजाज ने दाहिर को बोला कि भाई खलीफा के पूरे के पूरे नुकसान की, जितना भी तूने नुकसान किया है खलीफा का, पूरे के पूरे नुकसान की भरपाई कर दे। तो दाहिर ने इस बात से मना कर दिया, दाहिर ने इस बात से मना कर दिया। तो इस बात से खलीफा हो गया नाराज़ और उसने अल हजाज को इंडिया पर आक्रमण करने के लिए, आक्रमण, इंडिया पर आक्रमण करने के लिए बोल दिया। तो अल हजाज ने मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद बिन कासिम, दोस्तों वीडियो में पूरा का पूरा बने रहिए और लास्ट तक, एंड तक वीडियो को देखना, आपको पूरा का पूरा कंटेंट समझ में आएगा। यहाँ से कंटेंट शुरू होता है इंडिया का। अल हजाज ने अपना जो सेनापति था, सेनापति अल हजाज का सेनापति था ये मोहम्मद बिन कासिम।
अल हज्जाज का सेनापति था मोहम्मद बिन कासिम। इसने इंडिया पर आक्रमण करने के लिए बोल दिया। तो मोहम्मद बिन कासिम इंडिया पर आक्रमण करने के लिए दाहिर पर दाहिर पर आक्रमण करने के लिए इंडिया पर आ गया। इंडिया में आ गया और दाहिर पर आक्रमण कर दिया। दाहिर पर, दाहिर और मोहम्मद बिन कासिम, दाहिर पर मोहम्मद बिन कासिम ने आक्रमण कर दिया। उसके बाद दाहिर इस युद्ध में हार गया। दाहिर को हराने के बाद इसने यहाँ पे इंडिया में लूटपाट मचानी स्टार्ट कर दी। तो दाहिर की दो बेटियाँ थी, दोनों को बंदी बना लिया मोहम्मद बिन कासिम ने। कासिम ने दोनों को बंदी बना लिया मोहम्मद बिन कासिम ने और दोनों को अल हज्जाज के पास भेज दिया। तो अल हज्जाज ने इन इन दोनों बेटियों के साथ, दाहिर की दोनों बेटियों के साथ अपने पुत्रों की शादी करवाने का फैसला लिया। ठीक है, पुत्रों की शादी करवाने का फैसला लिया। लेकिन जो दाहिर की दोनों बेटियाँ थी, ये मोहम्मद मोहम्मद बिन कासिम से अपना बदला लेना चाहती थी, जो इसकी अपने पिता की मृत्यु का बदला लेना चाहती थी। इसलिए इन दोनों बेटियों ने अल हज्जाज को झूठ बोल दी कि मोहम्मद बिन कासिम ने हमारी इज्जत लूटी है। इन दोनों बेटियों ने अल हज्जाज को झूठ बोल दी कि हमारी मोहम्मद बिन कासिम ने हमारी इज्जत लूटी है। इस बात से अल हज्जाज हो गया गुस्सा। अल हज्जाज ने मोहम्मद बिन कासिम को वापस बुला लिया अफगानिस्तान, अपने पास अपने पास बुला लिया। तो इस बात का प्रूफ मांगने लग गया कि भाई क्या प्रूफ है कि तूने मेरे साथ छल नहीं किया, इन लड़कियों की इज्जत नहीं लूटी है। तो मोहम्मद बिन कासिम ने अपना सर उतार कर सर उतार कर दे दिया, तलवार के साथ अपना सर उतार कर दे दिया।
उसके बाद दूसरा राजा जो था, दूसरा राजा मोहम्मद गजनवी। मोहम्मद गजनवी। दूसरा मुस्लिम शासक था मोहम्मद गजनवी। इसने इंडिया पर आक्रमण बोला। ये एक तुर्की शासक था, तुर्की, ये भी एक अफगानिस्तान का, अफगानिस्तान का था और एक तुर्की शासक था। इसके पिता को एक हिंदू शासक था, इसके पिता को एक हिंदू शासक था जयपाल। इसके पिता को, इसके, इसके पिता को एक हिंदू शासक था जयपाल, जिसने युद्ध में, युद्ध में इसके पिता को मार दिया था। और उसी बात का बदला लेने के लिए, उसी बात का बदला लेने के लिए मोहम्मद गजनवी हर साल, हर वर्ष इंडिया पर आक्रमण करता था। मोहम्मद गजनवी ने एक हजार से एक हजार सत्ताईस तक सत्रह बार आक्रमण किया था। अब यहाँ तक मैं आपको बता देता हूँ, एक तो ये आपके एग्जाम में आ सकता है कि सत्रह बार इंडिया पर आक्रमण किसने किया, मोहम्मद गजनवी ने। मोहम्मद गजनवी के पिता की मृत्यु किस राजा, हिंदू शासक ने की? जयपाल ने। हिंदू शासक था जयपाल। और सबसे फर्स्ट, सबसे पहला इंडिया पर सबसे पहला आक्रमण किसने किया था? मोहम्मद बिन कासिम ने। इंडिया पर सबसे पहला आक्रमण किसने किया था? मोहम्मद बिन कासिम। पहला मुस्लिम शासक था, सेनापति सॉरी, जिसने इंडिया पर आक्रमण किया था। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं।
इसने 1001 में इंडिया पर आक्रमण किया, मोहम्मद गजनवी ने। 1000 में भी किया था, 1001 में भी किया। 1001 में इसने इंडिया पर आक्रमण किया और जयपाल से युद्ध किया। जयपाल ने ही इसके पिता की मृत्यु की थी युद्ध में, तो इसने सीधा जयपाल से युद्ध किया और जयपाल इस युद्ध में हार गया। इसने जयपाल को जिंदा छोड़ दिया और इस बात से जयपाल अपनी बेइज्जती महसूस कर गया, जिसकी वजह से इसने खुदकुशी कर ली। खुदकुशी कर ली। आगे चलते हैं। तो 1014 में मोहम्मद गजनवी ने 1014 में थानेश्वर पर आक्रमण किया किया। ये भी मैं आपको रेड मार्क कर देता हूँ। और चक्रा स्वामी की मूर्ति तोड़ दी। चक्रा स्वामी की मूर्ति। उसके बाद 1025 में इसने गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया। वहाँ इसने खूब लूटपाट मचाई। और मोहम्मद गजनवी का जो मेन मोटिव था इंडिया में आने का, वो था मुस्लिम धर्म को बढ़ावा देना। ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अच्छा, एक क्वेश्चन और आपसे कई बार पूछते हैं।
कि सबसे पहले सबसे पहले मोहम्मद बिन कासिम ने सोने के सिक्के गोल्डन कॉइन चलाए। इन्हें दिरहम कहा जाता था। दिरहम। अपने कुषाणों ने कुषाण कुषाण का राजा था कनिष्क, फाउंडर था कनिष्क कुषाणों का। इसने शुद्ध सोने के सिक्के चलाए थे। आगे चलते हैं दोस्त। और जो यूरोपियन, इन्हें डच भी कहते हैं, डच, यूरोपियन डच ने भी गोल्डन कॉइन चलवाए थे। अपने तरीके से आप अपने हैंड पे नोट्स बनाना। और उसके बाद पहले आपको ये बता देता हूँ मैं, डच, डच किसको बोलते हैं? जो हॉलैंड और पोलैंड, इन दो देशों के निवासियों को निवासियों को डच कहा जाता है।
और जो भारत में सबसे पहले अरबी घोड़े कासिम लेके आया था, मोहम्मद बिन कासिम, अरबी घोड़े, मोहम्मद बिन कासिम। खजूर की खेती भी यही लेके आया था इंडिया में। और एक और ऊँट पालन, ऊँट पालन भी पालन भी इसी की देन है, इसी की देन है। किसकी? मोहम्मद बिन कासिम की। यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि डच किन को कहा जाता है? हॉलैंड और पोलैंड निवासियों को डच कहा जाता है। अरबी घोड़े इंडिया में कौन लेके आया था? मोहम्मद बिन कासिम अरबी घोड़े लेके आया था। आगे चलते हैं। और अरेबियन ही, मतलब अरेबियन जो थे वह अरब के निवासी, उन्होंने ही मानसून शब्द का, मानसून मतलब मानसून शब्द को लेके आए थे, मानसून शब्द को लेके आए थे। और एटलस जिसको मानचित्र बोलते हैं, मानचित्र या मानचित्रावली, ये भी अरेबियन ही लेके आए थे। यहाँ पर भी आप चरक संहिता, ये चरक ने लिखी थी, जो कनिष्क के दरबार में कवि था। किसके दरबार में? कनिष्क का दरबारी कवि।
एक पंचतंत्र बुक है, ये भी एग्जाम में आती है, पंचतंत्र। इसके लेखक कौन है? विष्णुगुप्त। विष्णु गुप्त। इसका जो अरबी नाम है, अरबी नाम वो है कालीला वादी मना। कालीला वादी मना। सोमनाथ मंदिर कहाँ पे है? सोमनाथ मंदिर अभी मैंने बताया था, गुजरात में। सबसे पहले जो सोमनाथ मंदिर चालुक्य वंश के राजा भीमसेन प्रथम ने बनवाया था। चालुक्य वंश का था भीमसेन प्रथम, इसने बनवाया था। और सबसे लास्ट में इसका जीर्णोद्धार सरदार वल्लभ भाई पटेल ने करवाया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसकी एक खासियत थी कि ये पूरा का पूरा लकड़ी से बना हुआ था, लकड़ी से बना था। और जो इसके दरवाजे थे वो सोने के थे। एक हजार सत्ताईस में गजनवी ने लास्ट आक्रमण किया था जाटों पर, जाटों पर आक्रमण किया। और वापिस अफगानिस्तान चला गया था।
वापिस अफ़गानिस्तान चला गया था। इतना आपने लिख लिया। उसके बाद 1030 में ये फिर वापिस आया, फिर वापिस आया, लेकिन वापिस आते आते ही, वापिस आते आते ही रास्ते में ही, रास्ते में ही वह मर गया, रास्ते में ही वह मर गया। अच्छा, एक ये आपका हेडलाइन कर लो, और ये पूरा का पूरा इसमें चार क्वेश्चन बन सकते हैं आपके। सोमनाथ मंदिर कहाँ पे है? गुजरात में। सोमनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? चालुक्य वंश के भीमसेन प्रथम ने। सोमनाथ मंदिर का लास्ट में जीर्णोद्धार, सबसे लास्ट में जीर्णोद्धार किसने किया? सरदार पटेल ने। सोमनाथ मंदिर किस चीज से बना हुआ था? लकड़ी से बना हुआ था। सोमनाथ मंदिर के दरवाजे सोने के थे। ये पाँच क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। और गजनवी का सबसे लास्ट आक्रमण था 1027 में, जाटों पर आक्रमण किया था इसने, उसके बाद वापस चला गया था, वापस अफगानिस्तान चला गया था। अब आते हैं आगे। एक अलबरूनी कवि होता था, अल बरूनी, जिसने किताब लिखी थी किताब उल हिंद, और एक लिखी थी तहकीक ए तहकीक ए हिंद, तहकीक ए हिंद। ये भी आप टिक मार्क कर लेना। ये क्वेश्चन बहुत बार आता है, किताब उल हिंद और तहकीक ए हिंद, ये किताबों के लेखक पूछे जाते हैं अलबरूनी। अलबरूनी इन दोनों किताबों के लेखक हैं।
और ये किसके समकालीन था? गजनवी के, महमूद गजनवी के। और दरबारी लेखक कौन था महमूद गजनवी का? दरबारी लेखक, दरबारी लेखक फिरदौसी, फिरदौसी। इसने एक किताब लिखी थी शाहनामा, ये भी आप इम्पोर्टेंट नोट कर लीजिए। गजनवी के लेखक थे दरबारी कवि और लेखक फिरदौसी, इसने किताब लिखी थी शाहनामा बुक, बुक का नाम है शाहनामा। एक और लेखक थे इसके उतबी, इसके दरबार में ही थे ये भी उतबी, जिसने एक बुक लिखी थी चचनामा, ये भी आप इम्पोर्टेंट नोट कर लीजिए। और आज का लास्ट पॉइंट आपको बता रहा हूं, सुल्तान, सुल्तान प्लस गाजी, ये दो उपाधि धारण करने वाला, धारण करने वाला फर्स्ट मुस्लिम शासक था ये। आज के लिए दोस्त इतना ही होगा फ्रेंड्स। अगर क्लास अच्छी लगे तो शेयर करना, लाइक करना, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।